गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट आज हम लोग एक्सरसाइज 10.2 का थर्ड वाला क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। इसे सॉल्व करने से पहले आप यहाँ पे देखिए कैलेंडर दिया है हमें 2014 का, इसे समझिए। देखिए, एक साल में कितने महीने होते हैं बेटा? ट्वेल्व है ना? जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और देन दिसंबर, है ना? ट्वेल्व मंथ होते हैं, है ना? और वीक कितने होते हैं? फिफ्टी टू वीक होते हैं इन अ ईयर ओके और वन वीक में सेवन डेज़ होते हैं, ठीक है? और दिन कितने होते हैं एक साल में? थ्री हंड्रेड सिक्सटी फाइव और जब लीप ईयर होता है मतलब फरवरी में ट्वेंटी एट डेज़ की जगह ट्वेंटी नाइन डेज़ होते हैं, उसे क्या बोलते हैं? लीप ईयर बोलते हैं, है ना? और जब लीप ईयर होता है तो कितने दिन होते हैं? Two hundred sorry three hundred sixty six okay हमें यहाँ पे 2014 का कैलेंडर दिया गया है ना? हमारा जो थर्ड क्वेश्चन दिया है हमें, उसे हम करना स्टार्ट करते हैं। Write the date in both the format of year 2014 यहाँ 2014 के फॉर्मेट के हिसाब से हमें डेट दो तरीके से लिखना है, ठीक है? टू फॉर्मेट से लिखना है ओके फ़र्स्ट आपको एग्जाम्पल करके बताया गया है। पहला कैसा कैसा करा है देखिए उसे। Fifth day of seventh month ऐसा लिखा हुआ है ना। अब फिफ्थ डे कौन सा होगा सेवन्थ मंथ का? ये देखो कैलेंडर। फिफ्थ मंथ क्या है? मई, है ना? Okay, seventh month, fifth day seventh month. Seventh month कौन सा है बेटा? जुलाई, है ना? फिफ्थ डे सेवन जुलाई, है ना? फाइव सेवन, है ना? तो हमें कैसे लिखेंगे उसको? देखो यहाँ पे लिख के दिखाया गया है आपको। फाइव जुलाई 2014 और हम इसे कैसे लिख सकते हैं? फाइव सेवन फोर्टीन, है ना? ऐसे ही हमें बी वाला करना है। देखो twenty third day of fifth month. Fifth month कौन सा होता है? मई, है ना? तो ट्वेंटी थर्ड मई टू थाउज़ेंड फोर्टीन और हम इसे कैसे लिख सकते हैं? ट्वेंटी थर्ड फाइव मंथ, है ना? और फोर्टीन, ओके। नेक्स्ट देखिए, fourteen day of second month. Fourteenth मतलब फोर्टीन्थ फेब, फेबररी पूरा लिखने के लिए यहाँ जगह नहीं, इसलिए मैं फेब लिख रही हूँ ना, क्योंकि सेकंड मंथ कौन सा कौन सा होता है एक साल दूस, जो साल का दूस, दूसरा मंथ कौन सा होता है? फरवरी, है ना? फरवरी यहाँ पूरा नहीं लिख सकते, इसलिए मैंने फेब लिख के डॉट लगा दिया है टू थाउजेंड फोर्टीन। और Fourteen zero two fourteen, है ना? ठीक है, बी वाला देखो, सॉरी डी वाला, twenty first day of sixth month, twenty first six month, sixth month कौन सा होता है बेटा? जून, है ना, जून। ठीक है, टू थाउजेंड फोर्टीन। और हम इसे कैसे लिख सकते हैं? Twenty one six, sorry zero six लिखना है, है ना, और फोर्टीन। ओके, सबको समझ में आया? चलो, ऐसे ही आपको यहाँ टेस्टिंग स्किल में फोर वाला और थ्री वाला, ठीक है, ये दोनों आपके लिए होमवर्क है, ये आपको सेल्फ सॉल्व करना है। ठीक है, इसको सॉल्व करके आप लोग एक पिक्चर खींचिए और फिर मुझे सेंड करिए। Have a nice day.